Kisan Sathiyon नमस्कार, कैसे हैं आप? आशा करते हैं ठीक ही होंगे और ठीक ही रहें। Kisan Sathiyon is video के Madhyam से हम आप लोगों के बीच एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी शेयर करने वाले हैं, जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण लाभप्रद होगी। जैसे कि हमारे बहुत से किसान भाई shatavar ki kheti करते हैं या करना चाहते हैं, तो उन्हें ये भी जानना बहुत ज़रूरी है कि shatavar की फसल पे बीज कब लगते हैं और shatavar की फसल से बीज बनते हैं तो किस तरह बनते हैं, किस तरह बीज को harvest करना चाहिए, बीज किस तरह बनाना चाहिए, किस महीने में बनता है, बीज का रख रखाव कैसे होना चाहिए, बीज को किस तरह कलेक्ट करते हैं, बीज को किस तरह तोड़ने के बाद प्रोसेस करते हैं, ये सारा प्रोसेस इस video के Madhyam से हम आपको दिखाने वाले हैं। कृपया इस video को आप अंत तक अवश्य देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए शुरू करते हैं। ये वीडियो उन किसान भाइयों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है जो कि फर्स्ट टाइम shatavar ki kheti कर रहे हैं या करना चाहते हैं, और जो किसान भाई हमारे पहले से कर रहे हैं तो उनके लिए तो ये जानकारी पता ही होगा। किसान भाइयों, shatavar की फसल में फ्लावरिंग स्टेज सितंबर अक्टूबर से स्टार्ट हो जाती है। फूल खिलने के बाद फूल एक मुकई में परिवर्तित हो जाता है और मुकई के अंदर ही एक ब्लैक तरीके का बीज बनता है, काला दाना बनता है। इस मुकई को पकने में लगभग दिसंबर जनवरी तक का समय लग जाता है, सितंबर अक्टूबर से। तो Kisan Sathiyon इस समय आपको बीज का, यदि आपके खेत में बीज बन रहा है तो सिंचाई का भी ध्यान रखना है और सूड़ी उड़ी का भी ध्यान रखना है ताकि मुकई में सूड़ी ना लगे। मुकई में यदि सूड़ी लग जाती है तो वो खोखला कर देती है और बीज नहीं बन पाता है, तो उसका भी कोई कीटनाशक स्प्रे लगा सकते हैं आप। उसके बाद ये मुकई जो है पूरी तरीके से पक जाती है तो लाल हो जाती है। जब मुकई लाल हो जाएगी उसके अंदर बीज आपका एकदम पक्के तैयार हो जाएगा, बीज मतलब तोड़ने के लिए तैयार हो जाता है जब मुकई लाल हो जाती है। तो उस समय आपको क्या करना है, बीज को तोड़ लेना है। लाल दाने लगभग सत्तर अस्सी परसेंट आपके पौधे पर तैयार हो जाएं तो बीज आप तोड़ सकते हैं।
बीज तोड़ने के बाद पौधे में काफ़ी कांटे होते हैं, दिक्कतें आती हैं तोड़ने में। एक एक बीज तोड़ेंगे काफ़ी समय लगता है, तो आप एक साथ भी डंडे के माध्यम से झाड़ सकते हैं, नीचे पल्ली उल्ली बिछाकर बीज को झाड़ सकते हैं। जब बीज आप झाड़ेंगे तो उसमें पौधे की पत्तियां भी झड़ जाती हैं, कुछ पूरा कूड़ा कट करकट भी बीज के साथ आता है। तो उसको क्लीन करने के लिए आप फैन के माध्यम से उसे क्लीन कर सकते हैं। जो हवा फेंकने वाला पंखा होता है उसे लगाकर उस बीज में जो कूड़ा कचरा होता है उसको आप हवा के माध्यम से क्लीन कर सकते हैं और बीज को आप अच्छे तरीके से एक साइड कर सकते हैं। जैसे कि किसान भाइयों, हमने भी अपने खेत का बीज तुड़वाया, क्लीन करवाया। क्लीन करने के बाद बीज का जो प्रोसेसिंग कराते हैं, धुलवाते हैं, उसमें काफ़ी समय लगता है। ये काफ़ी कठिन काम है बीज की धुलाई करना। तो इसको चार छः दिन हमने इधर डाल दिया और इसका अब आप कलर देख सकते हैं, ये पड़े पड़े कुछ लाल से कुछ कलर इसका चेंज हो गया है। तो किसान साथियों, आपको एक और बात बता दूं, उसका भी आपको ध्यान रखना है। हमारे कुछ किसान भाई इस बीज को बोरी में पैक करके रख देते हैं, ऊपर वाला जो छिलका है मकई का सड़ाने के लिए, ताकि धुलाई में आसानी हो जाए, या ढेर लगा के रख देते हैं कि मकई का ऊपर का जो लाल छिलका है वो गल जाएगा तो धुलाई में आसानी हो जाएगी। तो आपको ऐसा नहीं करना है। आप देख सकते हैं हमारा बीज सारा का सारा हमने पतली सी लेयर एक बनाई है, दो तीन इंच मोटी, तीन चार इंच, और ये बीज को पूरी तरह से फैला दिया है ताकि हीट ना हो, इसमें गर्माहट पैदा ना हो। यदि आपका बीज भरक जाएगा, हीट हो जाएगा बोरी में, तो समझ लीजिए जर्मिनेशन में दिक्कत आएगी। जब आप बीज को क्यारी में लगाएंगे, खेत में लगाएंगे, तो बीज जर्मिनेट नहीं होता है। आपको धुलाई करने में तो आसानी हो जाएगी, आपका बीज आसानी से धुल जाएगा जब उसका छिलका सड़ जाएगा तो, लेकिन आपकी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी, आपकी मेहनत पे पानी फिर जाएगा, बीज आपका जमेगा ही नहीं। तो किसान साथियों, इस बात का भी आपको अवश्य ध्यान रखना है, प्रोसेसिंग के टाइम धुलाई करते समय आपका बीज हीट ना हो, भरके ना। उसके बाद क्या करना है किसान साथियों, इसकी जो धुलाई होती है इसमें काफ़ी समय लगता है और मेहनत लगती है। इस लाल मकई को पहले फोड़ते हैं, फोड़ने के बाद इसकी धुलाई होती है। तो किसान साथियों, हमारे बहुत से किसान ऐसे होते हैं इसको जूता चप्पल से या और कोई मजबूत चीज़ से रगड़ते हैं तो रगड़ने में भी काफ़ी दिक्कतें होती हैं। बीज तो आप मकई को फोड़ेंगे किसी कठोर वस्तु से तो बीज आपका छिल जाता है, उसका बीज का जो काली लेयर होती है ऊपर से वो छिल जाती है, बीज खराब होते हैं, लगभग काफ़ी दो चार परसेंट दस परसेंट बीज खराब हो जाते हैं। लेकिन हमारा जो प्रोसेसिंग का क्रिया है वो आप देख सकते हैं वीडियो में। हम तो एक बोरी में लाल मकई को दस पाँच किलो पैक करा के और अच्छी तरीके से बंद करा के उसको फुड़वाते हैं। हम आप देख सकते हैं वीडियो में इस तरह से बीज को फोड़ें, जैसे भाई साहब फोड़ रहे हैं इस तरह से बीज को फोड़ते हैं तो उसमें जो है बीज के साथ जो उसकी लाल वाली मकई का छिलका होता है उसके माध्यम से वो अंदर बीज एकदम क्लीन ही निकलता है, फूट नहीं पाता है बीज। और उसमें लाल दाने जो होते हैं सारे के सारे आसानी से फूट जाते हैं और बीज निकल जाता है। आप देख सकते हैं बीज को फोड़ने के बाद पानी के माध्यम से, पानी का इसमें ज़्यादा खर्च है क्योंकि जो भी छिलका होता है वो पानी पानी के माध्यम से ही बहाना पड़ता है और बीज काफ़ी कठोर होता है, बजनीला होता है, वो बीज पानी में नीचे बैठ जा बैठ जाता है, नीचे में पानी के अंदर नीचे बैठ जाता है और छिलका छिलका जो होता है वो कचरा पानी के माध्यम से बाहर निकल जाता है, बहा दिया जाता है। इस तरह से इस बीज को हम प्रोसेस कराते हैं, क्लीन कराते हैं। और उसके बाद इसमें कुछ परसेंट दाने ऐसे होते हैं जो ग्रीन होते हैं, तोड़ते समय आ जाते हैं, झाड़ झाड़ लिए जाते हैं, तो वो दाने जो है इसमें फूट नहीं पाते हैं। तो उसके लिए क्या करते हैं, बीज को हम धोने के बाद सुखाते हैं, थोड़ा सा पानी इसका सुखा लेते हैं। उसके बाद एक ग्रेडिंग करने के लिए चलना बनवाया गया है जिसमें धुला हुआ बीज निकाल लेते हैं, ग्रेडिंग कर लेते हैं। जो भी धुला हुआ बीज है काला काला वो इसमें चलने के माध्यम से छान लिया जाता है और जो भी कंकड़ पत्थर साथ में आ जाता है या जो बगैर छिला दाना ग्रीन दाना इसके साथ आता है वो सारा चलने में ऊपर ही रह जाता है छलने में। उसके बाद इस बीज को हम सुखाते हैं, दो चार दिन अच्छी तरीके से धूप में सुखा लिया जाता है ताकि इसमें नमी ना रहे, नहीं तो यदि इसमें नमी रह जाएगी तो ये ख़राब हो जाता है। यदि बोरी में भर देंगे या कहीं बंद करके रखेंगे तो ये भी फफूंदी नाशक इसमें रोग लग जाता है, फफूंदी आ जाती है या हीट हो जाता है, ख़राब हो जाता है बीज, जर्मिनेशन में दिक्कत आती है। तो Kisan Sathiyon, बीज को धुलाई करने के बाद अच्छी तरीके से सुखा लीजिए। जब सूख जाता है तो एकदम बीज आवाज़ देने लगता है।
एकदम जब आप उसको उठाएंगे या बोरी में भरेंगे तो अच्छे से आपको पता चल जाएगा, आवाज़ देगा, बाजने लगेगा तो आपको लगेगा कि बीज हाँ सूख गया। तो अच्छी तरीके से चार छः दिन इसको धूप में सुखा लीजिए। और डालने से पहले बीज की बुवाई जो है हम लोग मार्च से करते हैं, तो मार्च तक आप इसको बीच बीच सुखाते रहिएगा। उसके बाद आप इसको खेत में लगा दीजिए। तो ये सारा प्रोसेस इस video के Madhyam से मैंने आपको बताया और दिखाया भी, क्योंकि इसका बीज का जो सिस्टम है काफ़ी मेहनत का है। मैंने सोचा क्यों ना आपको ये दिखाया जाए ताकि बीज हम कैसे तैयार करते हैं आपको भी पता चले। हमारे बहुत से किसान भाई कमेंट कर रहे थे कि shatavar ka Bij kaise todte hain, कैसे प्रोसेस करते हैं, कैसे harvest करते हैं, इसका video दीजिए। तो आज मैंने ये video आप लोगों के लिए ही पेश कर दिया। तो इसी बात के साथ मैं अपनी बातों को ख़त्म करता हूँ। नमस्कार।